हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। आज हम आपको देसी चिकन बनाने की रेसिपी दे रहे हैं। दोस्तों, हम लोग प्लाट पर घूमने आए थे तो यहीं पर हम लोग चिकन बना रहे हैं। तो आप लोग देखिए कि किस तरह हम चिकन बनाएँगे। कढ़ाई में हमने तेल रख दिया है गरम करने के लिए। 300 ग्राम के आसपास तेल हमने कढ़ाई में डाल दिया है और जब ये तेल हमारा खूब अच्छे से गर्म हो जाएगा तब हम इसमें मसाले डालेंगे। तो हमने ढाई किलो चिकन ले लिया है यहाँ पर और इसमें हमने 50 ग्राम खड़े मसाले लिए हैं जो कि हम इसमें डालकर भूनेंगे। तो खड़े मसाले जो है हमारे हैं तो इसमें हमने जावित्री ली है, दालचीनी के टुकड़े हैं और चार से पाँच बड़ी इलायची हैं और ज़्यादा कुछ नहीं था हमारे पास तो हम थोड़े से ही खड़े मसालों से चिकन बनाएँगे। और ये हमने लहसुन और प्याज का पेस्ट बनाकर रख लिया है, जो भगोने में आप देख रहे हैं, ये लहसुन और प्याज का पेस्ट है। हमने कटा हुआ प्याज नहीं लिया है, यहाँ पे हमने प्याज को पीस लिया है। आप इसको कटे हुए प्याज से भी बना सकते हैं। तो ये हमारा प्याज बहुत ज़्यादा है तो हम इसमें एक किलो प्याज लेंगे। हमारी दो तीन सब्जियाँ बननी थी, इसलिए हमने बहुत ज़्यादा सा लहसुन और प्याज का पेस्ट बनाया है। तो यहाँ पर हम पूरा नहीं डालेंगे, अपनी सब्जी के अकॉर्डिंग ही हम यहाँ पर प्याज ऐड करेंगे दोस्तों, क्योंकि ढाई किलो चिकन है तो इसमें हम एक किलो प्याज लिए हैं और इसको हम लगातार चलाते जाएँगे, भूनते जाएँगे, क्योंकि कढ़ाई हमारी बहुत अच्छी नहीं है, थोड़ा हल्की कढ़ाई है, इसलिए हमें डर है कहीं ये चिपक ना जाए। तो हमारे प्लाट पर जो भी कढ़ाई हमको मिल गई थी, ये कढ़ाई अक्सर यहीं पड़ी रहती है और जब भी हम लोग घूमने आते हैं तो इसी कढ़ाई में हम लोग चिकन बनाते हैं या मटन बनाते हैं, जो भी बनाते हैं तो इसी कढ़ाई में ही बनाया जाता है। और मसाले हमने बहुत ज़्यादा मसाले भी नहीं लिए हैं। यहाँ बगल में दुकान है, वहीं दुकान से हमने एक पैकेट मीट मसाला मंगा लिया था और गरम मसाले का एक पैकेट मंगाया था, धनिया है और हल्दी पाउडर है, लाल मिर्ची है, यही सब हम लोग इसमें डालेंगे। तो लाल मिर्ची हम दो चम्मच के आसपास डालेंगे क्योंकि हरी मिर्ची हमारे पास नहीं है, तो हम लाल मिर्ची ही दो चम्मच भर के डाल देंगे और दो चम्मच इसमें हम हल्दी पाउडर इस्तेमाल करेंगे। एक मीट मसाले का पैकेट पूरा डालेंगे और एक गरम मसाले का पैकेट हम पूरा डालेंगे। तो ये देखिए हमारा प्याज लाल लाल भुन गया है और इसी प्याज में हम चिकन के टुकड़े डाल देंगे। तो चिकन आप अच्छे से साफ़ कर लीजिए, हमने चार पांच बार इसको अच्छे से साफ़ किया है तो हमारा चिकन बहुत अच्छे से साफ़ हो गया है। देखिए सफ़ेद सफ़ेद सा दिखाई देने लगा है, बिल्कुल इसमें रेडनेस नहीं है। बहुत अच्छे से हमने इसको साफ़ किया है और थोड़ा थोड़ा करके हम सारा चिकन इसी में मसाले में डालकर अच्छे से भूनेंगे। तो देखिए कढ़ाई हमारी हल्की है, आप देख रहे होंगे, और इसमें एक तरफ का कहना भी नहीं लगा हुआ है, तो इसमें पकाने में थोड़ा सा दिक्कत आ रही है, डर है कहीं ये पलट ना जाए। तो इसके ना पलटने की वजह से हमने सपोर्ट के लिए ईंटों का जो चूल्हा बनाया है उसी के बगल में हमने एक ईंटे का टुकड़ा भी रख दिया है ताकि हमारी कढ़ाई ना खिसके। तो ये लकड़ियों की आग जलाई गई है और ईंटों का चूल्हा बनाया गया है यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पर कोई भी सुविधा नहीं थी, बस ईंटें थे, लकड़ियाँ थी सूखी और हमारे पास कढ़ाई थी। ये सारी सामान हमारे पास रहती है, इस प्लाट पे ही रहती है, ये सब कुछ हमको मिल जाता है यहाँ पर। तो देखिए चिकन हमारा भुनने लगा है। चिकन को आप लगातार इसी तरह से चलाते रहिए, बिल्कुल भी चिपकने ना पाए। तो अभी यहाँ पर हमने मसाले ऐड नहीं किए हैं, सिर्फ प्याज और लहसुन को पकाया था और उसी में हमने चिकन के पीस डाले हैं। तो जब ये चिकन हमारा अच्छे से पक जाएगा तभी हम इसे मसाले ऐड करेंगे। अभी ये हमारा चिकन नहीं पका है, क्योंकि जब पकने लगेगा तो चारों तरफ से हमें तेल दिखाई देने लगेगा, तभी हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। तो इसको लगातार आप चलाते रहिए। बहुत ही स्वादिष्ट चिकन बनता है इस तरह से अगर आप कढ़ाई में बनाते हैं, कढ़ाई में आप चिकन बनाएं या मटन बनाएं, बहुत ही ज़्यादा स्वाद आता है दोस्तों। तो ये देखिए हमने सारे सूखे मसाले जो मिला के रखे थे सब इसी में डाल देंगे। अभी हमने धनिया पाउडर नहीं डाला है, तो धनिया पाउडर हम अभी बाद में डालेंगे। ये जो हमारे सूखे मसाले हैं पिसे हुए, इनको भी हम अच्छे से चला के थोड़ी देर तक ऐसे ही भून लेंगे। ये मसाले भी हमको ऐसे ही पकाना है, प्याज के साथ ही ये हमारे मसाले पक जाएंगे। बिल्कुल भी हमने इसमें पानी ऐड नहीं किया था, आपने देखा होगा हमने सूखा सूखा मसाला ही डाला है दोस्तों। और ये लगातार हम भून लेंगे। तो थोड़ी सी कढ़ाई हल्की होने की वजह से ये हमारा जो मसाला है थोड़ा जल्दी से चिपक जा रहा है आगे की तरफ। जब आप चूल्हे पे चिकन या मटन बनाते हैं तो चारों तरफ से बराबर आंच लगती है, जिस वजह से हमारा चिकन या मटन बहुत ही अच्छे स्वाद में पकता है। चारों तरफ से बराबर आंच लगने की वजह से इसमें पूरी तरह से स्वाद भी अच्छा आता है और ये पकता भी बहुत अच्छा है। तो थोड़ा सा पानी हमने ऐड कर लिया था क्योंकि हमारी कढ़ाई में मसाला चिपक रहा है। अभी हमने इसमें नमक ऐड नहीं किया है, अभी हम थोड़ी देर के बाद इसमें नमक भी ऐड करेंगे। इसको पहले लगातार चलाते जाएंगे। अगर आप इस तरह से चिकन बनाएंगे आपको बहुत अच्छा लगेगा दोस्तों। एक बार बनाने के बाद आप बार-बार बनाने की सोचेंगे। इसमें बहुत ज़्यादा मेहनत भी नहीं पड़ती है, खेल-खेल में आप इस चिकन को बना सकते हैं और चाहे चावल के साथ चाहे रोटी के साथ आप कैसे भी खाएंगे, आपको बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगेगा। तो अब हम धनिया पाउडर भी ऐड कर देंगे। धनिया हमारी पाँच रुपये वाली पैकेट है तो हम दो पैकेट डालेंगे इसमें, क्योंकि धनिया हमने अभी नहीं ली थी। धनिया चला, धनिया डालने के बाद भी हम इसको लगातार चला देंगे और फिर उसके बाद हम इसमें नमक ऐड करेंगे, क्योंकि अभी हमने नमक नहीं डाला है। धनिया को भी आप अच्छे से चला चला के भूनते जाइए।
इस रेसिपी से अगर आप बनाएँगे तो आपको बहुत अच्छा लगेगा और आपको लगेगा ही नहीं कि आप चिकन बनाए हैं, इतनी मेहनत भी किए हैं। हमारे पास यहाँ नमक डालने के लिए कोई चम्मच भी नहीं अवेलेबल है दोस्तों तो हम यहाँ हाथ से ही नमक डालेंगे। तो आप लोग अपने अंदाज से दो चम्मच बड़े भर के नमक डालिएगा या आप अपनी जो आपका जितना चिकन है उसी के अनुसार ही आप नमक डालें। तो यहाँ पर चम्मच ना होने की वजह से हम हाथ से नमक डाल रहे हैं। तो अंदाज़ा हमारा इतना है कि हम यहाँ पर दो बड़े चम्मच नमक हमने इसमें ऐड किया है। और इसमें पानी भी आप जब डालेंगे तो आप अपने हिसाब से ही इसकी ग्रेवी तैयार करें, कम ज़्यादा लोगों के हिसाब से। तो यहाँ पर हम बहुत ज़्यादा पानी नहीं ऐड करेंगे, कम पानी डालकर ही हम इसको पकाएँगे। और यहाँ हमारे पास इसको ढकने के लिए भी कोई बर्तन नहीं है तो इसलिए ये हमारी जो चिकन है ये खुला ही पकेगा। ऐसे ही हम इसको खुले में पकाएँगे। ढक्कन है नहीं ढकने के लिए, क्योंकि कढ़ाई बड़ी है और इतना बड़ा बर्तन नहीं था हमारे पास तो हमने इसको खुला पकाया है। लगभग तीस मिनट हमने इसको ऐसे ही पका लिया है, क्योंकि ये चिकन हमारा भूनते भूनते ही आधा पक चुका था तो इसलिए हमें ज़्यादा नहीं पकाना है। हल्की आंच पे हम इसको तीस मिनट ऐसे ही पकाते रहेंगे। आप लोग देख रहे होंगे कि इसका कलर बहुत ही अच्छा लग रहा है और जब ये अभी पक जाएगा तो इसका कलर और भी गाढ़ा होगा दोस्तों। ये देखिए, सब्ज़ी हमारी पक गई है। रेसिपी कैसी लगी मुझे ज़रूर।